LIC यानी लाइफ इंश्योरेंस के शेयर के बुरे दिन लदने वाले हैं। दूसरी तिमाही के नतीजों के बाद इस शेयर में तूफानी तेजी देखने को मिली है। लिस्टिंग से अब तक LIC का शेयर निवेशकों की उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा था। जिन निवेशकों ने LIC के IPO पर दाव खेला आज वो बड़े नुकसान पर बैठे हैं, लेकिन अब LIC का शेयर रॉकेट हो गया है। सोमवार को शुरुआती सत्र में LIC में 9% से ज्यादा की तेजी देखी गई। कारोबार के दौरान LIC ने 685 रुपए का हाई को छुआ। आखिरी सत्र में LIC का शेयर 6% मजबूत होकर 666 पर बंद हुआ। LIC की लिस्टिंग के बाद से पहली बार है जब इस शेयर में ऐसी खरीदारी देखने को मिली है। इससे पहले इंट्राडे में LIC में इतनी बड़ी तेजी देखने को मिली है। LIC के दूसरी तिमाही के शानदार नतीजों के बाद इतनी तेजी देखने को मिल रही है। दूसरी तिमाही में LIC का मुनाफा कई गुना बढ़ा है। हालांकि अकाउंटिंग नियमों में बदलाव की वजह से मुनाफे में तेज उछाल देखा गया है। इसके अलावा कंपनी के न्यू प्रीमियम में भी तेज ग्रोथ देखी गई है। किसी भी इंश्योरेंस कंपनी के न्यू प्रीमियम में बढ़ोतरी अच्छा संकेत होती है। इन्हीं सब वजहों से LIC में जोरदार तेजी देखने को मिली है। कई ब्रोकरेज हाउसेज की ओर से भी LIC में खरीदारी की सलाह दी गई है। ICICI securities ने LIC में खरीदारी की सलाह के साथ 917 रुपये का लक्ष्य दिया है। ये लक्ष्य मौजूदा भाव से करीब 37% ऊपर है। ICICI securities के अलावा IIFL की ओर से भी LIC में खरीदारी की सलाह है।
देखिए, LIC में आप पिछले 2 हफ्तों से देखेंगे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक रिकवरी करी है। इवन अगर आप टेक्निकल चार्ट्स पे देखेंगे तो उन्होंने एक गैप अप ओपनिंग की थी लास्ट वीक से, तो एक अगर आप देखें तो आईलैंड पैटर्न काइंड ऑफ इसने एक स्ट्रक्चर बनाया है जो कि एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिवर्सल पैटर्न के तौर पर देखने को मिलता है। मुझे लगता है कि यहाँ पे जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा रिवर्सल हो सकता है। जो लेवल रहेंगे वॉच करने के लिए वो मुझे लगता है कि ऊपर में करीबन 670 का लेवल रहेगा। अगर वो लेवल ब्रेक होता है तो फिर हम इसमें करीबन 720 से लेकर 740 तक के लेवल आते हुए देखेंगे। तो LIC काफ़ी एक्यूमुलेशन जोन में है। मुझे लगता है कि LIC के अंदर आप खरीदारी का ट्रेड यहाँ पे रख सकते हैं। जिन्होंने नहीं खरीदा है वो यहाँ पर अगेन इसमें खरीदारी भी कर सकते हैं। हमें लगता है कि यहाँ से आपको 670 पहला टारगेट रहेगा, उसके बाद 720 का टारगेट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। स्टॉप लॉस जो है वो करीबन 588 पे लगा सकते हैं।
LIC के सितंबर तिमाही के नतीजों ने शेयर में नई जान फूंक दी है। दूसरी तिमाही में LIC का स्टैंड अलोन मुनाफा 15,952 करोड़ रुपए रहा, जो कि पिछले साल समान तिमाही में 1,433 करोड़ रुपए था। सालाना आधार पर नेट प्रीमियम इनकम 26.6% बढ़कर 1,32,000 करोड़ रुपए रही, जबकि पिछले साल समान अवधि में प्रीमियम इनकम 1,04,000 करोड़ रुपए थी। सितंबर तिमाही में LIC का फर्स्ट प्रीमियम 9,124 करोड़ रुपए रहा, जबकि एक साल पहले यह 8,198 करोड़ रुपए था। दूसरी तिमाही के नतीजों की बदौलत ही LIC में तूफानी तेजी देखने को मिल रही है। ये खबर हमने आपकी जानकारी के लिए दी है। अगर आपको किसी शेयर में खरीदारी करनी है तो निवेश सलाहकार की राय जरूर ले लें।